दोस्तों, अब हम लोग Magnetic Lasso Tool को स्टडी करने जा रहे हैं। आप लोगों ने लेसो टूल के प्रीवियस ऑप्शंस के अंदर देखा, लेसो टूल की जो सबसे पहली ऑप्शन हमने देखी थी उसके अंदर हम एग्जैक्ट सिलेक्शन नहीं लेते थे, बल्कि हमने जब जल्दी के अंदर कम टाइम में एक एवरेज सिलेक्शन लेनी हो तो उसके अंदर हम उसका इस्तेमाल करते थे। इसी तरह से पॉलीगोनल लेसो टूल की मदद से हम सिर्फ स्ट्रेट या लीनियर ऑब्जेक्ट्स या शेप्स वगैरह या इमेजेस की सिलेक्शन और क्रॉपिंग करते थे। अब Magnetic Lasso Tool के अंदर हमें ये फ्रीडम मिलती है कि हम इस टूल की मदद से किसी भी ऑब्जेक्ट को, शेप को या इमेज को फ्री हैंड तरीके से बहुत आसानी से एग्जैक्टली सिलेक्ट कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं। तो चलें देखते हैं कि हम ये काम कैसे करेंगे। दोस्तों, आप लोगों के सामने इस वक्त स्क्रीन के ऊपर मौजूद है एक बहुत ही खूबसूरत इमेज, जिसमें आप देख सकते हैं कि एक दो वाजेस हैं और उन वाजेस के अंदर कुछ डिफरेंट फ्लावर्स मौजूद हैं। अब ये जो फ्लोरल इमेज आपके सामने मौजूद है, देखने में इसको सिलेक्ट करना बहुत ही डिफिकल्ट है और आप ये सोच रहे होंगे कि इस इमेज को क्रॉप करना या सिलेक्ट करना तो बहुत ही मुश्किल काम है। दोस्तों, ऐसा नहीं है। हमारे पास मौजूद है Magnetic Lasso Tool, जिसकी शॉर्ट की बिल्कुल वही है जो कि लेसो टूल की बाकी ऑप्शंस की थी, यानी कि अल्फ़ाबेट एल। जैसे ही हम अल्फ़ाबेट एल सेलेक्ट करते हैं अपने कीबोर्ड के ऊपर तो हम पहुंच जाते हैं जी Magnetic Lasso Tool में। अच्छा, Magnetic Lasso Tool को इस्तेमाल करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि Magnetic Lasso Tool को इस्तेमाल करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने ऑब्जेक्ट को ज़्यादा से ज़्यादा, अपने इमेज को या रिक्वायर्ड एरिया को जिसको भी आप सेलेक्ट करने जा रहे हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा जूम रखें, क्योंकि इसके अंदर हम बिल्कुल एग्जैक्ट जो सिलेक्शन है वो हम लेने की कोशिश करेंगे। तो चलें अब मैं आपको बताता हूँ ये यूज़ कैसे होता है। दोस्तों, जैसे कि लेसो टूल के नाम के साथ ही लिखा हुआ है Magnetic Lasso Tool, इसका मतलब ये है कि ये करता क्या है। Magnetic Lasso Tool दोस्तों मैग्नेट की तरह हमारे ऑब्जेक्ट के या रिक्वायर्ड इमेज के जो पिक्सल्स होते हैं उनके साथ चिपकता जाता है, मैग्नेट की तरह ये उसके साथ अटैच होता चला जाता है। जैसे कि इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि मैं जैसे जैसे इस वॉल्स के साथ साथ मूव कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि ये जो लेसो टूल है, मैं सिर्फ अपने माउस को जो है वो आगे ड्रैग करता जा रहा हूँ और कहीं कहीं पे जहाँ मुझे लग रहा है कि लेसो टूल को किसी गाइडेंस की ज़रूरत है वहाँ पे मैं इसको एक क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं वहाँ पे क्लिक करता हूँ तो मेरा जो Magnetic Lasso Tool है ये अपने आप मैग्नेट की तरह मेरे रिक्वायर्ड इमेज और रिक्वायर्ड एरिया के पिक्सल्स के साथ चिपकता चला जाता है। और इस तरह से दोस्तों हम बहुत ही कम वक्त में और बहुत ही आसानी के साथ बहुत जो कॉम्प्लेक्स किस्म के इमेजेस हैं उनको हम सिलेक्ट कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं हमारे इस Magnetic Lasso Tool की मदद से। ये देखें जी, ये जो पैटर्न्स हैं फ्लावर्स की, इनको हम बड़े ही आराम से और बड़ी स्पीड के साथ हम सिलेक्ट करते चले जा रहे हैं। हालांकि यही आप अगर किसी और टूल के साथ यही सिलेक्शन करने की कोशिश करें तो ये, अ, बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग सिलेक्शन हो सकती थी। अच्छा, अगर आपको कहीं पे लगे कि आपने सिलेक्शन कुछ थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है तो आप डिलीट का बटन प्रेस करें। जैसे ही आप डिलीट प्रेस करेंगे तो ये जो एंकर पॉइंट्स यहाँ पे लगते जा रहे हैं आपकी सिलेक्शन में, ये डिलीट होना शुरू हो जाएंगे और उसकी मदद से आप फिर दोबारा एंकर पॉइंट्स को लेके अपनी सिलेक्शन को दुरुस्त कर सकते हैं और उसको as accurate as you want आप उसको बिल्कुल उस तरह से बना सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो ये देखें, ये मैं फ्लावर्स जो हैं इनको सिलेक्ट करता चला जा रहा हूँ बहुत ही आसानी से और ये अपने आप मेरा जो Magnetic Lasso Tool है ये बिल्कुल मैग्नेट की तरह मेरे फ्लावर्स के साथ जो उसके पिक्सल्स हैं उनके साथ ये इमेज के पिक्सल्स के साथ चिपकता चला जा रहा है। दोस्तों मैंने आपको इसका ये एक टिप जो बहुत इंपॉर्टेंट दी है, ये आपने याद रखनी है कि जहाँ जहाँ पे आपको लगे कि इसको आपका जो सिलेक्शन है वो डी ट्रैक हो रही है, वहाँ पे या तो आप डिलीट का बटन प्रेस करें और सिलेक्शन को दोबारा चूज़ करें, या फिर आप क्या करें कि आप अपने इमेज के ऊपर पिक्सल्स जो हैं वो खुद से सिलेक्ट करके लेसो टूल को दे दें। और वो आप सिर्फ ऐसे कर सकते हैं, बहुत ही आसान है कि आप क्लिक करते जाएं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके लेसो टूल ने, Magnetic Lasso Tool ने खुद से एक नई डायरेक्शन जो है वो ले लेनी है और उस डायरेक्शन के अंदर वो मूव करता चला जाएगा और मैग्नेट की तरह जो है वो चिपकता चला जाएगा आपके रिक्वायर्ड इमेजेस के साथ। ये देखें, ये अब मैं थोड़ी सी मेरी सिलेक्शन अगर गड़बड़ होने लगी थी तो मैंने उसको बड़े ही आराम से जल्दी से डिलीट का बटन प्रेस किया और मैंने उसको सिलेक्शन को बिल्कुल जैसे कि मैं करना चाह रहा हूँ वैसे मैंने उसको चूज़ कर लिया। अच्छा, इसमें आप ये भी कर सकते हैं कि आपकी जो सिलेक्शन है वो जितनी राउंड और जितनी आप उसको स्मूथ रखना चाहें वो भी आप रख सकते हैं। जितने कम एंकर्स आप लगाएंगे उतनी ज़्यादा आपकी जो सिलेक्शन है वो स्मूथ रहेगी। जितने एंकर्स आप ज़्यादा यूज़ करेंगे उतनी जो आपकी सिलेक्शन है उसके अंदर थोड़ी सी जो स्ट्रेट की या लीनियर की जो एक फील है वो आनी शुरू हो जाएगी। लेकिन बाज़ औक़ात बाज़ जगहों पे किसी भी ऑब्जेक्ट या शेप को सिलेक्ट करते हुए आपको खुद से उसको गाइडलाइन देनी पड़ती है, लिहाजा ज़रूरी नहीं है। आपको बेसिकली एनालाइज करना है अपने इमेज को और उसके मुताबिक आपको सिलेक्शन कंप्लीट करनी है। ये देखें दोस्तों, ये हमने कितनी आसानी के साथ ये जो हमारा वॉजेस का एक इतना कॉम्प्लेक्स इमेज था जिसके अंदर पाँच छः फ्लावर्स थे, ये इसको हमने बड़े ही आराम से Magnetic Lasso Tool की मदद से हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है और काफ़ी एक्यूरेट सिलेक्शन हुई है और बिल्कुल फ्री हैंड सिलेक्शन हुई है। इसको आप डिलीट के बटन के साथ डिलीट भी करके देख सकते हैं। ये डिलीट मैंने इसलिए किया ताकि मैं आप लोगों को दिखा सकूं कि ये देखें कि ये जो हमारी सिलेक्शन हुई है Magnetic Lasso Tool के साथ इतने कम वक्त में, ये कितनी एक्यूरेट हुई है। कंट्रोल ऑल्ट ज़ी किया और इसको हम यहाँ से मूव भी कर सकते हैं और फिर हम, आप लोगों को मालूम है कि कंट्रोल शिफ्ट आई प्रेस करके अगर डिलीट करेंगे तो ये देखें हमारा जो बैकग्राउंड है वो डिलीट हो जाएगा और हमारी सिलेक्शन जो है वो हमारे सामने आ जाएगी। दोस्तों, इस लेसन में आप लोगों ने लर्न किया कि कितनी आसानी से आप लोग Magnetic Lasso Tool की मदद से कितनी कॉम्प्लेक्स शेप्स को या इमेजेस को बड़े आराम से सेलेक्ट कर सकते हैं और क्रॉप कर सकते हैं। हमने प्रीवियस कुछ लेसन्स के अंदर भी लेसो टूल के हवाले से कुछ ऑप्शंस देखी थी और ये Magnetic Lasso Tool हमारी लास्ट ऑप्शन थी लेसो टूल के हवाले से। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने वाली ऑप्शन है लेसो टूल में। तो आप लोगों ने अब करना ये है कि आपने कुछ डिफ़िकल्ट से सिलेक्शन वाले इमेजेस लेने हैं और उनके ऊपर Magnetic Lasso Tool से प्रैक्टिस करनी है। उम्मीद करता हूं कि आपको इस लेसन से काफ़ी फ़ायदा हुआ होगा। आने वाले लेसन्स में हम फ़ोटोशॉप के हवाले से कुछ नई मज़े की चीज़ें लर्न करेंगे।